अगर दाल और शाही पनीर और कढ़ाई पनीर खा के बोर हो गए हो ना तो ये रेस्टोरेंट स्टाइल चीज़ चिली या चिली पनीर ज़रूर बना लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो मैंने सबसे पहले एक बाउल ले लिया है और उसमें मैं दो टेबलस्पून मैदा डालूँगी और दो टेबलस्पून मैं कॉर्नफ्लोर डालूँगी। साथ ही साथ मैं हाफ़ टी स्पून काली मिर्ची डालूँगी और वन फोर टी स्पून नमक डालूँगी और वन टीस्पून मैं लहसुन अदरक का पेस्ट भी डालूँगी। और आहूजा का मैंने यहाँ पे ऑरेंज रेड कलर लिया हुआ है, क्योंकि मैंने यहाँ पे रेस्टोरेंट स्टाइल बनाना था तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर भी इस्तेमाल किया है। आपकी मर्ज़ी है, आपने यूज़ करना है करिए, नहीं करना तो मत करिए। तो मैंने जस्ट अ पिंच डाला था, इससे ही बहुत अच्छा कलर आ जाता है। और साथ ही साथ मैंने पानी डाला था। पानी आप उतना ही डालिए कंसिस्टेंसी के हिसाब से, ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल लिया था और कंसिस्टेंसी देख ली थी, बिल्कुल ठीक थी। और इसके बाद मैंने पनीर के क्यूब्स को कट करके इसके अंदर डाल दिया था और इसको मैरिनेट कर लिया था आधे एक घंटे के लिए। तो आप देख सकते हो जो पनीर है वो अच्छे से इसके साथ कोटिंग हो गई थी। अब मैं इसको रेस्ट करने दूंगी आधे एक घंटे के लिए। अब मैं साथ ही साथ प्याज और कैप्सिकम ले लूँगी। प्याज को मैंने यहाँ पे ना ऐसे बड़े-बड़े स्लाइसेस में कट किया है। यहाँ पे मैंने दो प्याज लिए थे और आधी शिमला मिर्च ली थी, क्योंकि ना मुझे शिमला मिर्च इतनी अच्छी नहीं लगती, प्याज अच्छे लगते हैं चीज़ चिली के साथ, तो मैंने यहाँ पे प्याज दो लिए थे। अब मैं यहाँ पे तड़के की तैयारी करूँगी, जिसमें मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन लिया है और वन टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाला है और साथ ही साथ मैंने हाफ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। तो आप इस टाइम पे ना थोड़ा सा जो गैस का फ्लेम है वो लो कर लेना, क्योंकि जो लहसुन अदरक का पेस्ट होता है ना वो चटकता है, तो इसलिए। और साथ ही साथ जब इसके साथ ही मैंने प्याज और कैप्सिकम भी डाल दिया था और इसको हम अच्छे से सौटे करेंगे। ज़्यादा सौटे नहीं करना, थोड़ा सा कच्चापन अच्छा लगता है चीज़ चिली में। और मैंने नमक और काली मिर्च भी हिसाब से डाल लिया था। साथ ही साथ हम अब हम सॉसेस डाल लेंगे, जिसमें मैंने केचप डाली है वन टीस्पून और विनेगर डाला है हाफ टी स्पून। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं ऑरेंज कलर एक कटोरी में ले रही थी, जस्ट पिंच लिया था और थोड़ा सा पानी के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। और हम जो हमारा प्याज और कैप्सिकम वाला तड़का है हम उसके अंदर डाल देंगे। आप देख सकते हो कलर डालते ही इतना अच्छा रंग आ गया है प्याज और कैप्सिकम का। इसमें सोया सॉस डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने रेस्टोरेंट स्टाइल बनाना है तो ऑरेंज ऑरेंज ही अच्छा लगता है कलर। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया था। अब मैं इस टाइम पे पनीर देख रही थी, पनीर बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट हो गया था। मैं इसको देख सकते हो, मैं देख रही थी कि क्या ये अच्छे से हो गया है मैरिनेट। तो ये मैरिनेट हो गया था। मैंने साथ ही साथ ऑलिव ऑयल भी रख लिया था। गरम था मेरा ऑलिव ऑयल और मैं पनीर के जो क्यूब्स हैं वो मैं उनको फ्राई कर रही थी एक एक करके। तो जब भी आप इसमें एक टिप ध्यान रखिए कि जब भी आप पनीर की क्यूब्स डालते हैं ना, उसको एकदम आप करछी मत चलाइएगा। दो से तीन मिनट के लिए आप रखिएगा तेल में, उसके बाद करछी चलाइएगा। इससे क्या होता है कि जो आपके जो पनीर के क्यूब्स हैं ना, वो बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट हो जाते हैं और चिपकते नहीं है नीचे। आप एकदम उसको हटा लोगे, एकदम करछी चला लोगे तो जो हमारा पनीर होता है ना, वो नीचे से चिपक जाता है। तो सारे जो पनीर की क्यूब्स थे वो फ्राई हो गए थे। आप देख सकते हो कितने अच्छे फ्राई हुए हैं और मैंने उसी को अपने प्याज और कैप्सिकम वाले तड़के में भी डाल दिया था। ये हमारा रेडी है। Thank you for watching.